प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा नौ विषय विज्ञान अध्याय एक हमारे चारों ओर के पदार्थ। कल हमने जो पढ़ा उससे आगे हम आज पढ़ते हैं। कल हमने पदार्थ के गुण पढ़े थे। पदार्थ क्या है, पदार्थ के गुण है। आज हम पदार्थ की अवस्थाएँ पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। जिन बच्चों ने पहले वाला वीडियो नहीं देखा वो वीडियो देख लें और फिर आगे देखें ताकि आपको समझ में आए। पदार्थ की अवस्थाएँ। अपने आसपास के पदार्थों को ध्यान से देखें, ये कितने प्रकार के हैं। हम पाते हैं कि अपने तीन रूप में होते हैं, तो ठोस, द्रव और गैस। आपने सुना होगा। पदार्थ की ये अवस्थाएँ उनके कणों की विभिन्न विशेषताओं के कारण होती है। कणों की विशेषताओं के कारण होती है। अब हम पदार्थ की तीनों अवस्थाओं के गुणों का विस्तार से अध्ययन करेंगे अलग-अलग। सबसे पहले हम करते हैं ठोस अवस्था। क्रियाकलाप। निम्नलिखित वस्तुओं को एकत्रित करें: पेन, किताब, सुई और लकड़ी की छड़। इन वस्तुओं के चारों ओर पेंसिल घुमाकर इनके आकार का रेखा चित्र बनाएँ। क्या इन सभी का निश्चित आकार, स्पष्ट सीमाएँ तथा स्थिर आयतन है? बिल्कुल है। इन पर हथौड़ा मारने, खींचने या गिराने से क्या होता है? ये टूट जाते हैं। क्या इनका एक दूसरे में विसरण संभव है? बिल्कुल नहीं। बल लगाकर इनको संपीड़ित करने का प्रयास करें, क्या इनका संपीड़न संभव है? नगण्य होता है, न के बराबर होता है। उपरोक्त सभी उदाहरण ठोस के हैं। हम देखते हैं कि इन सभी का एक निश्चित आकार, स्पष्ट सीमाएँ तथा स्थिर आयतन यानी नगण्य संपीड़ितता होती है। संपीड़ितता क्या होती है? जब उस पर हम दाब लगाएँ तो वो पिचक जाए, उसे कहते हैं संपीड़ितता। बाह्य बल लगाने पर ठोस अपने आकार को बनाए रखते हैं। बल लगाने पर ठोस टूट जाते हैं लेकिन इनका आकार नहीं बदलता, इसलिए दृढ़ होते हैं, मतलब कठोर होते हैं। निम्नलिखित पर विचार कीजिए। रबड़ बैंड को क्या माना जाए? क्या खींचकर इसका आकार बदला जा सकता है? क्या ये ठोस है? पहला प्रश्न हमारे मन में ये उठता है। दूसरा, विभिन्न आकार के बर्तनों में रखने पर चीनी और नमक उन्हीं बर्तनों के आकार ले लेते हैं, क्यों? क्या ये ठोस है? स्पंज क्या है? यह ठोस है लेकिन फिर भी इनका संपीड़न संभव है, क्यों? तो प्यारे बच्चों, ये सभी ठोस हैं। बाह्य बल लगाए जाने पर रबर बैंड का आकार बदलता है और बल हटाने पर लेने पर यह पुनः अपने मूल आकार में आ जाता है। अत्यधिक बल लगाने पर यह टूट जाता है। तो इसका आकार क्या है? निश्चित हुआ। इसके बाद में चाहे हम शर्करा या नमक को अपने हाथ में ले लें या किसी प्लेट या जार में रखें, इनके क्रिस्टलों के आकार नहीं बदलते। स्पंज में बहुत छोटे छिद्र होते हैं जिनमें वायु का समावेश होता है। जब इसे दबाते हैं तो वायु बाहर निकलती है, जिससे इसका संपीड़न संभव होता है।
इसके बाद में आगे जो है वो द्रव अवस्था। क्रियाकलाप एक दशमलव एक शून्य निम्नलिखित वस्तुओं को एकत्रित करें। जल, खाना पकाने का तेल, दूध, जूस, शीतल पेय। विभिन्न आकार के बर्तन प्रयोगशाला के एक मापक सिलेंडर की सहायता से इन बर्तनों में 50 एमएल पर निशान लगाएँ। इन द्रवों को फर्श पर डाल देने पर क्या होगा? किसी एक द्रव का 50 एमएल मापकर विभिन्न बर्तनों में क्रम से एक एक करके डालें। क्या प्रत्येक बार आयतन एक समान रहता है? तो आयतन तो एक समान रहेगा क्योंकि हमने 50 एमएल लिया, उतना ही रहेगा। क्या द्रव का आकार एक समान रहता है? आकार एक समान नहीं रहता, जिस बर्तन में डालते हैं उसी बर्तन का द्रव हो जाता है। द्रव को एक बर्तन में दूसरे बर्तन में उड़ेलने पर क्या यह आसानी से बहता है? बिल्कुल। परीक्षण से हम पाते हैं कि द्रव का आकार निश्चित नहीं है, लेकिन आयतन निश्चित है। और जो ठोस थे उनका आकार और आयतन दोनों निश्चित थे। जिस बर्तन में इन्हें रखा जाए उसी के आकार के ले लेते हैं द्रव। द्रवों में बहाव होता है और इसका आकार बदलता है, इसलिए ये दृढ़ नहीं होते लेकिन तरल होते हैं। तो देखो ठोस और द्रव में अंतर क्या हो गया? ठोस का आकार निश्चित होता है, द्रव का आकार निश्चित नहीं होता। ठोस का आयतन निश्चित होता है, द्रव का भी आयतन निश्चित होता है। ठोस दृढ़ होते हैं, कठोर होते हैं, द्रव दृढ़ कठोर नहीं होते, इसलिए तरल होते हैं, बह जाते हैं। क्रियाकलाप एक दशमलव चार व एक दशमलव पाँच के संदर्भ में हमने देखा कि ठोस और द्रव का विसरण द्रवों में संभव है। वातावरण की गैस विसरित होकर जल में घुल जाती है। ये गैस, गैसें विशेषतः ऑक्सीजन एवं कार्बन डाइऑक्साइड जलीय जंतुओं तथा पौधों के लिए अनिवार्य होती है। तो आप देख सकते हैं द्रवों के अंदर ठोस भी घुल सकते हैं और अन्य गैसें भी घुल सकती हैं। सभी जीवधारी अपने जीवन निर्वाह के लिए श्वास लेते हैं। सभी जीवधारी अपने जीवन निर्वाह के लिए क्या करते हैं? सांस लेते हैं, श्वास लेते हैं। जलीय जंतु जल में घुली ऑक्सीजन के कारण सांस लेते हैं। तो द्रव के अंदर देखो गैस भी घुल सकती है, जल द्रव है। इस तरह से हम निष्कर्ष पर पहुंचे कि द्रव में ठोस, द्रव और गैस तीनों का विसरण संभव है। ठोसों की अपेक्षा द्रवों में विसरण की दर अधिक होती है। ठोसों की अपेक्षा द्रवों में विसरण क्या होता है? ज़्यादा होता है। तो दो पदार्थों का स्वतः मिलना जाना क्या कहलाता है? विसरण कहलाता है। ठोस में ठोस नहीं मिल सकता, लेकिन द्रवों के अंदर ठोस मिल सकता है। तो ठोसों से की अपेक्षा द्रवों में विसरण ज़्यादा होता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि द्रव अवस्था में पदार्थ के कण स्वतंत्र रूप से गति करते हैं और ठोस की अपेक्षा द्रव के कणों में रिक्त स्थान भी अधिक होता है। जैसे ये ठोस के कण तो बिल्कुल पास पास होते हैं ऐसे, और द्रव जो होते हैं उसके कण ऐसे दूर दूर होते हैं, उनके बीच रिक्त स्थान होता है, इसके कारण से उनका विसरण संभव है। इसके बाद में देखते हैं आगे।
गैसीय अवस्था। गैसीय अवस्था, आपने कभी उस गुब्बारे वाले पर ध्यान दिया जो गैस के एक सिलेंडर से बहुत सारे गुब्बारों में हवा भर देता है? उससे पता लगाइए कि एक सिलेंडर से वह कितने गुब्बारे भरता है। उससे पूछिए कि सिलेंडर में कौन सी गैस है। क्रियाकलाप एक दशमलव एक एक। सौ एम एल की तीन सिरिंज लें, इनमें सिरे को रबड़ के कोरक से बंद कर दें, जैसा कि चित्र एक दशमलव चार में दिखाया गया है। एक दशमलव चार का चित्र आप देखें, इसमें क्या है, गैस डाल रखी है। इस तरीके से हम सभी सिरिंजों के पिस्टन को हटा लें। पहली सिरिंज में हवा रहने, दूसरी में जल और तीसरी में चौक के टुकड़े भर दें। पिस्टन को वापस सिरिंज में लगाएँ। सिरिंज की पिस्टन की गतिशीलता आसान करने के लिए उस पर थोड़ी सी वैसलीन लगा लें। आप पिस्टन को सिरिंज में डालकर संपीड़ित करने की कोशिश करें। तो देखो, आप इसको अगर संपीड़ित करने की कोशिश करोगे, अगर इसमें गैस है यहाँ पर, तो इसको हम थोड़ा सा यहाँ पर नीचे की तरफ पिस्टन को खिसका सकते हैं ज़्यादा। आपने देखा किस स्थिति में पिस्टन आसानी से अंदर चला जाता है, तो गैस में चला जाता है, ठोस में बिल्कुल नहीं जाता। अपने प्रेक्षण से आपने क्या, हमने देखा कि ठोस, ठोसों या द्रवों की तुलना में गैसों की संपीड़िता काफ़ी अधिक होती है। हमारे घरों में खाना बनाने में उपयोग की जाने वाली द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस, द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस एलपीजी या अस्पतालों में दिए जाने वाले ऑक्सीजन सिलेंडर में संपीड़ित गैस होती है। यानी जो गैस जो होती है उसको संपीड़ित करके उसके कण जो पास पास ला करके वो द्रव अवस्था में बदल देते हैं, वो होती है द्रवित गैस। आजकल वाहनों में ईंधन के रूप में संपीड़ित प्राकृतिक गैस का भी उपयोग होता है। तो संपीड़िता सबसे अधिक किसमें होती है? गैस में होती है। संपीड़िता काफ़ी अधिक होने के कारण गैस के अत्यधिक आयतन को एक कम आयतन वाले सिलेंडर में संपीड़ित किया जा सकता है एवं आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजा जा सकता है। तो गैसों को हम संपीड़ित करके एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से भेज सकते हैं। हमारी नाक तक पहुँचने वाली गंध से बिना कोई रसोई में प्रवेश के हम जान सकते हैं कि क्या पकाया जा रहा है। ये गंध हम तक कैसे पहुँचती है? खाने की गंध के कण वायु में मिले होते हैं और रसोई से फैलकर हम तक पहुँच जाते हैं। यह गंध के कण और दूर भी जा सकते हैं। पके हुए गर्म खाने की महक हमारे पास तक कुछ ही क्षणों में पहुँच जाती, पहुँच जाती है। इसकी तुलना ठोस एवं द्रवों के विसरण से करें। कणों की तेज गति और अत्यधिक रिक्त स्थानों के कारण गैसों का अन्य गैसों में विसरण बहुत तीव्रता से होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ठोस के कण जो हैं वो पास-पास हैं। ठोस के कण क्या हैं? पास-पास हैं। ये गैस के कण थोड़े दूर हैं और द्रव के बहुत ज़्यादा दूर हैं। तो अब आगे गैसीय अवस्था में कणों की गति अनियमित और अत्यधिक तीव्र होती है। इस अनियमित गति के कारण ये कण आपस में बर्तन की दीवारों से टकराते हैं। बर्तन की दीवारों पर गैस कणों द्वारा प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगे बल के कारण गैस का दबाव बनता है। तो यहाँ पर प्रश्न आए हैं, देखो, किसी तत्व के द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को घनत्व कहते हैं, तो घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटा आयतन। बढ़ते हुए घनत्व के क्रम में निम्नलिखित को व्यवस्थित करें। वायु, चिमनी का धुआँ, शहद, जल, चौक, रुई और लोहा। तो जिसका घनत्व ज़्यादा होगा वो आपको पहले लिखनी है, बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करना है। तो इसमें आप लिख सकते हो वायु, चिमनी का धुआँ, फिर यहाँ हो जाएगा जल हो जाएगा, शहद हो जाएगा, रुई, लोहा, इस तरीके से हम लिख सकते हैं। पदार्थ की विभिन्न अवस्थाओं के गुणों में होने वाले अंतर को सारणीबद्ध कीजिए। तो गुणों को हम लिख सकते हैं, ठोसों के कण पास पास होते हैं, द्रवों के कण थोड़े ठोसों से दूर होते हैं और गैसों के कण बहुत दूर दूर होते हैं। ठोसों का आकार निश्चित होता है, गैस द्रवों तथा गैसों का आकार निश्चित नहीं होता। और हम लिख सकते हैं आयतन ठोसों का निश्चित होता है और द्रवों का भी आयतन निश्चित होता है, लेकिन गैसों का निश्चित नहीं होता। तो ये हम अंतर लिख सकते हैं। आगे गैस पूरी तरह से उस बर्तन को वर्जिश में रखे जाते हैं, बिल्कुल। तो ये प्रश्न जब हम प्रश्न करेंगे तो आपको करवाएँगे। तो आगे देखें, क्या पदार्थ की अपनी अवस्था, क्या पदार्थ अपनी अवस्था को बदल सकता है? बिल्कुल बदल सकता है। अपने प्रेक्षण से हम जानते हैं कि जल पदार्थ की तीन अवस्थाओं में रह सकता है, ठोस, द्रव और गैस। जैसे यहाँ देखें, ठोस जैसे बर्फ, द्रव जैसे जल एवं गैस जैसे जलवाष्प। अवस्था बदलने के दौरान पदार्थ के अंदर क्या होता है, अवस्था के परिवर्तन में पदार्थ के कणों पर क्या प्रभाव पड़ता है, क्या हमें इन प्रश्नों का उत्तर नहीं खोजना चाहिए? बिल्कुल खोजना चाहिए। तो तापमान में परिवर्तन का प्रभाव, एक बीकर में 150 ग्राम बर्फ का टुकड़ा लें और चित्र 1.6 के अनुसार उसमें प्रयोगशाला में प्रयुक्त थर्मामीटर को इस प्रकार लटका दें कि थर्मामीटर का बल्ब बर्फ को छू रहा हो। धीमी आंच पर बीकर को गर्म करना शुरू करें। जब बर्फ पिघलने लगे तो तापमान नोट कर लें। जब संपूर्ण बर्फ जल में परिवर्तित हो जाए तो पुनः तापमान नोट कर लें। ठोस से द्रव अवस्था में होने वाले परिवर्तन में प्रेक्षणों को नोट करें। अब बीकर में एक कांच की छड़ डालें और हिलाते हुए गर्म करें जब तक जल उबलने लगे। उबलने थर्मामीटर की माप पर बराबर नजर रखें जब तक कि अधिकतर जलवाष्प न बन जाए। जल के द्रव अवस्था से गैसीय अवस्था में परिवर्तन में प्रेक्षणों को नोट करें। तो हम देखेंगे कि ठोस के तापमान को बढ़ाने पर उसके कणों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। ठोस के अगर तापमान बढ़ाएँगे तो गतिज ऊर्जा बढ़ेगी। कणों की गतिज ऊर्जा में वृद्धि होने के कारण कण अधिक तेजी से कंपन करने लगते हैं। ऊष्मा के द्वारा प्रदत्त की गई ऊर्जा कणों के बीच के आकर्षण बल को पार पर कर लेती है। यानी कणों गतिज ऊर्जा बढ़ेगी तो उसका आकर्षण बल जो होता है उसको वो पार कर लेगी। इस कारण कण अपने नियत स्थान को छोड़कर अधिक स्वतंत्र होकर गति करने लगते हैं। एक अवस्था ऐसी आती है जब ठोस पिघलकर द्रव अवस्था में परिवर्तित हो जाता है। जिस तो यहाँ आप इस चित्र में देख सकते हैं, ऐसे गर्म करते हैं, थर्मामीटर लगाया हुआ है। न्यून जिस न्यूनतम तापमान पर कोई ठोस पिघलकर द्रव बन जाता है वह उसका क्या कहलाता है? गलनांक। तो गलनांक किसे कहते हैं? वह न्यूनतम तापमान जिस पर कोई ठोस पिघलकर द्रव बन जाता है उसका गलनांक कहलाता है। किसी ठोस का गलनांक उसके कणों के बीच के आकर्षण बल के सामर्थ्य को बताता है। यानी जब उतना तापमान हो जाता है उसके जो ठोस के जो कण होते हैं उनके बीच में आकर्षण बल होता है वो स्वतंत्र हो जाता है। बर्फ का गलनांक दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक पाँच केल्विन है। गलने की प्रक्रिया ने ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में परिवर्तन को संगलन कहते हैं। किसी ठोस के गलने की प्रक्रिया में तापमान एक समान रहता है। ऐसी, ऐसे में उसमें ऊर्जा कहाँ आती है? हमने थर्मामीटर लगाकर देखा, जब तक पूरी बर्फ नहीं पिघलती तब तक तापमान नहीं बढ़ता, तो वो उष्मा कहाँ चली गई? तो गलने के प्रयोग की प्रक्रिया के दौरान आपने ध्यान दिया कि गलनांक पर पहुँचने के बाद जब तक संपूर्ण बर्फ पिघल नहीं जाती तापमान नहीं बदलता। बीकर को उष्मा प्रदान करने के बावजूद भी ऐसा ही होता है। हम लगातार नीचे से उसको गर्म कर रहे हैं फिर भी उसका तापमान नहीं बढ़ता। कणों के पारस्परिक आकर्षण बल को वशीभूत करके पदार्थ की अवस्था को बदलने में इस उष्मा का उपयोग होता है। तो कणों को वशीभूत करने में, पदार्थ की अवस्था बदलने में इस उष्मा का प्रयोग होता है। चूंकि तापमान में बिना किसी तरह की वृद्धि दर्शाई इस उष्मीय ऊर्जा को बर्फ अवशोषित कर लेती है, यह माना जाता है कि यह बीकर में ली गई सामग्री में छुपी रहती है, जिसे गुप्त उष्मा कहते हैं। तो बीकर में जो ली गई सामग्री उसमें छुपी होती है, इसीलिए गुप्त उष्मा कहते हैं। तो यहाँ गुप्त उष्मा का अभिप्राय छुपी हुई से है। तो क्या है, वायुमंडलीय दाब पर एक किलोग्राम ठोस को उसके गलनांक पर द्रव में बदलने के लिए जितनी ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे संगलन की प्रसुप्त उष्मा कहते हैं। संगलन की प्रसुप्त उष्मा किसे कहते हैं? वायुमंडलीय दाब पर एक किलोग्राम ठोस को उसके गलनांक पर द्रव में बदलने के लिए जितनी उसमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जितनी उष्मा खर्च होती है, उसे संगलन की प्रसुप्त उष्मा कहते हैं। आगे अर्थात जीरो डिग्री सेंटीग्रेड दो सौ तिहत्तर केल्विन पर जल, जल के कणों की ऊर्जा उसी तापमान पर बर्फ के कणों की गतिज ऊर्जा से अधिक होती है। देखो जीरो डिग्री सेल्सियस या दो सौ तिहत्तर केल्विन एक ही बात है। जल के कणों की गतिज ऊर्जा उसके तापमान पर बर्फ के कणों की गतिज ऊर्जा से अधिक होती है। तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस है, पानी है और बर्फ है, दोनों का जीरो जीरो है, लेकिन गतिज ऊर्जा किसमें ज्यादा होगी? द्रव में। जब हम जल में ऊष्मीय ऊर्जा देते हैं तो कण अधिक तेजी से गति करते हैं।
एक निश्चित तापमान पर पहुंचकर कणों में इतनी ऊर्जा आ जाती है कि वे परस्पर आकर्षण बल को तोड़कर स्वतंत्र हो जाते हैं। इस तापमान पर द्रव पर गैस अवस्था में बदलना शुरू कर देता है। वायुमंडलीय दाब पर वह तापमान जिस पर द्रव उबलने लगता है उसे उसका क्वथनांक कहते हैं। तो वह अधिकतम तापमान जिस पर कोई द्रव उबलना शुरू कर दे, द्रव के सभी कणों की इतनी ऊर्जा मिल जाती है कि वे वाष्प में बदल जाते हैं। जल के लिए यह तापमान तीन सौ तिहत्तर केल्विन होता है। कितने पर उबलना शुरू करता है वो? तीन सौ तिहत्तर केल्विन या सौ डिग्री सेल्सियस। क्या आप वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा को परिभाषित कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। इसे उसी तरह परिभाषित कीजिए जैसे हमने संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा को परिभाषित किया था। तीन सौ तिहत्तर केल्विन या सौ डिग्री सेल्सियस तापमान पर भाप अर्थात वाष्प के कणों में उसी तापमान पर पानी के कणों की अपेक्षा ऊर्जा अधिक होती है। अगर उसी तापमान पर भाप के कणों की ऊर्जा देखें और पानी के कणों की ऊर्जा देखें तो भाप के कणों की ऊर्जा ज़्यादा होती है। ऐसा इसलिए क्योंकि भाप के कणों ने वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा के रूप में अतिरिक्त ऊष्मा अवशोषित कर ली है। अब देखो, ठोस को हम गर्म करके यहाँ पर द्रव अवस्था में और द्रव से गैसीय में और फिर वापस जो है गैसीय से शीतलता ठंडा करके द्रव में और द्रव से वापस ठोस में बदल सकते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि तापमान बदलकर हम पदार्थ को एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बदल सकते हैं। हमने सीखा कि गर्म करने पर पदार्थ की अवस्था बदल जाती है, गर्म करने पर ठोस से द्रव और द्रव से गैस बन जाते हैं। लेकिन कुछ ऐसे पदार्थ भी हैं जो द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना ठोस अवस्था में सीधे गैस में और वापस ठोस में बदल जाते हैं। तो क्रियाकलाप एक दशमलव एक तीन, थोड़ा सा कपूर या अमोनियम क्लोराइड लें, इसे चूर्ण करके चीनी की चाइना डिस्क में डाल दें। एक कीप को उल्टा करके इस प्याले के ऊपर रख दें। इस कीप के एक सिरे पर रुई का टुकड़ा लगा दें जैसा चित्र में दिखा रखा है। इसको नीचे से गर्म करेंगे। ये क्या है, यहाँ पर चीनी मिट्टी की प्याली है, नीचे लिखा हुआ है ठोस अमोनियम क्लोराइड, उल्टा रखा हुआ कि रुई का टुकड़ा वाष्प अमोनियम क्लोराइड गर्म करने पर बर्नर से बन जाती है। अब धीरे धीरे गर्म करें और ध्यान से देखें उपरोक्त क्रियाकलाप से आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं। द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना ठोस अवस्था से सीधे गैस में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ऊर्ध्वपातन कहते हैं। तो अमोनियम क्लोराइड में ऐसा ही होता है, अमोनियम क्लोराइड बिना द्रव में बदले सीधे गैस में बदलती है, तो यहाँ पर ऊर्ध्वपातन होता है और गैस के सीधे ठोस बनने की प्रक्रिया को निक्षेपण कहते हैं। अगर गैस से वापस ठोस बनता है सीधा तो उसे निक्षेपण कहते हैं। याद रखोगे, द्रव अवस्था से ठोस अवस्था से सीधा गैस में बदलना तो कहलाता है ऊर्ध्वपातन, और गैस से सीधा ठोस में बदलना कहलाता है निक्षेपण। क्या कहलाता है? निक्षेपण। तो प्यारे बच्चों, आज हम इतना ही पढ़ेंगे, आगे जितना रहता है वो अगली क्लास में। तो उम्मीद करता हूँ आज हमने जितना पढ़ा वो आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।